तो हमने लास्ट पड़ा था कि भिंडी को रेजिस्टेंस मिला था येलो मोजाइक वाइरस से और इस रेजिस्टेंस को लाने के लिए हमने भिंडी की किसी वाइल्ड स्पीसिस से जीन्स ली थी और भिंडी में डाल दी थी ठीक है और एक नया वेराइटी बनाया गया था भि पिर जो भी हमने एक्जम्पल्स पढ़े पीछे जिन भी बिमारियों से नई बचाव के लिए नई बरैटी बनाई गई थिक है तो उन सारी वेराइटी इसको जो है वो रिजिस्टेंट जीन्स मिली उन बिमारियों से लड़ने के लिए तो all the above examples involve sources of resistance genes that are in the same crop species which has to be bred for disease resistance or in a related wild species देखिए जितने भी आपने example पढ़े जिन भी फसलों को बिमारियों से बचाया गया तो उनके लिए हमने कहीं से जीन ली और जो source of resistance genes था वो या तो same crop species में मौझूद था है ना या फिर उनके किसी related wild crops में मौझूद था फिर हम उनका क्या कराते थे? breeding करवाते थे और नई प्रजैनी जो थी वो disease resistant आती है तो transfer of resistance gene is achieved by sexual hybridization between the target and the source plant followed by selection तो वही हुआ ना कि हमने एक select plant select किया जिसमें हमारे पास resistant genes है दूसरा हमारा जो target plant है जिसमें हमको ये genes लानी है तो क्या करेंगे? इन दोनों का hybridization करवा देंगे और आगे जो भी प्रजैनी आएगी उसमें से हम check करेंगे कि किस स्वाले में हमारे desired characters है तो हो गया sexual hybridization between the target this is the target and the source plant this is the source plant और फिर इनके बीश में sexual hybridization के बाद प्रजैनी आती है और प्रजैनी का हम क्या करेंगे? selection करेंगे ठीक है? चलिए अब है plant breeding for developing resistance to insect pest बिमारियों से तो हमने resistance दे दिया लेकिन insects का भी तो होता है ना insects भी बिमारियां cause करते हैं या नहीं cause करते हैं बहुत सारे insects हैं जो हमारे plants में बिमारियां cause करते हैं तो बहुत जरूरी था कि insect से भी क्या मिले? disease resistance मिले ठीक है? तो देखे Another major cows for large scale destruction of crop plant and crop produce is insect and pest infestation एक और बहुत बड़ा reason होता है कि हमारे जो फसली हैं वो पुरी तरह से खराब हो जाती हैं बहुत बड़े scale पे destroy हो जाती हैं और crop का जो yield है वो कम हो जाता है वो है insect या pest के थूट जो भी हमारी फसल को नुकसान पहुचाया जाता है insect resistance in crop in host crop plant may be due to morphological, biochemical और physiological characteristics तो कहते हैं कि insect से resistance तो दे देंगे लेकिन insect से resistance के लिए आप host plant crop में मतलब host crop plant में क्या changes करेंगे जो आपका फसल वाला पौधा है जो insect के लिए host है उस host में आप क्या changes करेंगे तो morphological उसकी morphology को change कर सकते हैं उसके अंदर chemicals को change कर सकते हैं या फिर plant का जो function है physiology है उनको change कर सकते हैं देखिए hairy leaves in several plants are associated with resistance to insect pests for example resistance to jesuds in cotton and cereal leaf bitter in wheat देखिए यह morphology हुआ ना कि बहुत सारे plants होते हैं जिनमें hairy leaves पाई जाती हैं और hairy leaves जो हैं वो resistance देती हैं insect pests से कैसे देखिए example के तौर पे cotton को जो है कुछ pest खतम कर सकते हैं लेकिन cotton में क्या है hairy leaves हैं जिसकी वज़े से उनको jesuds से resistance मिलता है वहीं cereal leaf bitter होता है wheat को खतम कर सकता है लेकिन wheat जो है उसमें उसकी leaves पे भी कुछ-कुछ hairy leaves होती हैं ठीके मनला इसे खुर्दरा सा आपको फिल होगा तो वो जो है cereal leaf bitter से resistance मिल जाती है उस wheat को जिसमें hairy leaves है तो यह हो गया एक morphological character कि किस तरह से morphology जो है वो प्लांट को इंसेक पैसे resistance दे सकती है जैसे कि हमने पढ़ा cotton का cotton में hairy leaves होंगी तो जैसे से resistance मिलेगा वहीं अगर wheat में hairy leaves होंगी तो cereal leaf bitter से resistance मिलेगा अब इन wheat solid stem led to non-preference by the stems of fly and smooth leaves and nectarless cotton varieties do not attract wall worms देखे यह भी अब क्या है यह एक तरह से morphology नहीं आ रहा है देखे वीट में अगर stem जो है वो solid है बहुत सक्त है तो stem soft fly नाम का जो insect होता है वो wheat पे नहीं आएगा और उसको destroy नहीं करेगा तो हम wheat के stem को क्या कर सकते हैं strong बना सकते हैं solid बना सकते हैं और stems of fly फिर उसको preference नहीं देगा wheat पे attack नहीं करेगा वहीं अगर cotton की leaves जो हैं वो smooth हैं और nectarless हैं तो फिर वो ballworms को attract नहीं करती हैं अगर आपको अपने cotton को ballworm से बचाना है तो क्या करना पड़ेगा smooth leaves होनी चाहिए और ballworm में cotton में कोई भी nectar नहीं होना चाहिए तो ballworms जो है वो cotton की तरफ को attract नहीं हो अब यह तो थी morphology जिसमें किस तरह से morphology जो है वो insects को दूर रखती है और plant को ultimately insect और pest resistant बना देती है next आता है biochemical किस तरह से change करता है हमने बढ़ा था कि biochemically भी change हो सकता है high ispatic acid low nitrogen and sugar content in maize leads to resistance to maize stem borers जो होते हैं जो stem को बोर कर देते हैं ऐसे मेज से जो होते हैं उनको हम stem borer कहते हैं लेकिन stem borer क्यों मेज के stem में जाएगा अगर उसमें उनको sugar नहीं मिल रहा है अच्छा उनको nitrogen अच्छा से नहीं मिल रहा है और उनका एक और favorite होदा है aspartic acid जब यह तीनों चीज़े stem borers को नहीं मिल रही हैं तो वो मेज में नहीं जाएंगे और ultimately मेज जो है वो stem borer से resistant हो जाएगी तो यहां आपको क्या-क्या याद रखना है कि stem borers को दूर रखने के लिए क्या ज़रूरी होना चाहिए I'm sorry aspartic acid low नहीं होना चाहिए वो नहीं taller stem borers aspartic acid उनको ना पसंद है पसंद नहीं है तो aspartic acid high होना चाहिए nitrogen and sugar content low होगा तो stem borers जो हैं वहां survive नहीं कर पाएंगे और मेज से दूर रहेंगे अब देखें कि breeding methods for insect or pest resistance involve the same steps as those for any other agronomic trade such as yields or quality and are as discussed earlier तो आपको insect or pest resistance के लिए breeding method use करना है तो वो बिल्कुल same है जैसा आपने पहले agriculture के trade को सुधारने के लिए जो भी method आपने पहले use किये वही methods आप बारा use कर सकते हैं जैसे कि breeding insect or pest resistance के लिए वही आप germ plasm collection कर सकते हैं इसले फिर आप देख evaluation करेंगे फिर आप hybridization करेंगे फिर आप selection करेंगे है ना फिर टेस्टिंग होगी and then इनको release कर दिया जाएगा जो नहीं variety यह उसको release कर दिया जाए source of resistance gene में भी cultivated varieties, germ plasm collection of the crop और wild relative अगें जो source of resistance genes का वो कोई cultivated variety भी हो सकती है जिसको हम उगाते हैं ऐसी कोई variety भी हो सकती है या फिर different different crop से या wild relative से जो हमने germ plasm collect करते हैं वो भी source of resistance gene हो सकता है तो चाहे हमने जो भी पढ़ा हमें जो भी अलग gene चाहिए वो या तो हमें किसी दूसरी cultivated variety से मिलती है या फिर germ plasm collection से मिलती है लेकिन उसके बाद उन सब को evaluate किया जाता है जिसमें हमको अपना desired character मिलता है उसके साथ source plant के साथ target plant का hybridization करवा दिया जाता है और next progeny जो आती है उसमें भी हम selection करेंगे evaluation और selection करेंगे कि कौन से वाले plant में हमको desired characters combination देखने को मिल रहा है फिर उसी को आगे हम multiply करेंगे उसी की हम pure lines बनाएंगे और testing करवाएंगे और उसको release कर देंगे some released crop varieties spread by hybridization and selection for insect pest are अब यहाँ पे जो जो भी varieties mention की गई है यह varieties हैं जिनका insect pest से उनको resistance दिया गया उनका hybridization selection किया गया देखिए brassica rapeseed mustard प्यूसा गॉरफ इनको aphids से resistance है flat bean प्यूसा से 2 & 3 इनको jessets, aphids and fruit borer से resistance है ओक्रा और भिंडी, pusa, pusa swani, pusa a4 इनको shoot and fruit borer से resistance है तो यह हो गया कि कौन सी variety है आप देखिया आपने भिंडी की भी पहले variety पढ़ी brassica का भी आपने पढ़ा वो brassica को किस से resistance हा, white rust से resistance था है ना अब यहाँ पे brassica जो pusa gaurav है इसको किस से resistance है, aphids से resistance है pusa co pusa नाम से भी आपने बहुत varieties पढ़ी, तो बहुत confusion होगा आपको बार-बार पढ़ना पढ़ेगा, तब ही याद रहेगा, otherwise आप हर बार भूलेंगे और हर बार आपको सही से नेड रहीगा, आप इस table को बार-बार पढ़ते रहेगे, regular intervals पे तभी आदख पाएगे चली, अब आता है कि प्लांट ब्रीडिंग को फूड क्वालिटी इंप्रूफ करने में कैसे यूज करा, देखिए, हम तब से पढ़ें कि प्लांट ब्रीडिंग का यूज करके, हम क्या-क्या कर सकते हैं, हमने क्या-क्या ने किया, yield increase करीगी, है ना, फिर drought resistant बनाया, temperature resistant बना इतने सारे काम तो हम कर रहे हैं तब से, अब food की quality को भी improve करना है, अब देखिए, more than 840 million people in the world do not have adequate food to meet their daily food and nutritional requirement, इस सारी संसार में 840 million ऐसे लोग हैं, जिनके पास खाने के लिए proper food नहीं है, अपनी nutritional requirement को वो पूरा नहीं कर सकते हैं, A far greater number, 3 billion people, यह होगे 3000 million है न, 3 billion का मतलब होता है, 3000 million, they suffer from micronutrient protein and vitamin deficiency or hidden hunger because they cannot afford to buy enough fruits, vegetables, legumes, fish and meat, देखिए, एक तो हमने बढ़ा कि 840 million लोग ऐसे हैं दुन्या में जो अपने खाने की ज़रूरतों को पूरा नहीं कर पाते हैं, इस से भी बड़ा एक number है, 3 billion जो लोग हैं, उनको micronutrients जो ज़रूरी होते हैं, वो नहीं मिलते, प्रोटीन्स नहीं मिलती, vitamins जो है, vitamins भी नहीं मिलती है, मतलब उनको खाना तो मिल रहा है, लेकिन फिर भी उनकी शरीर में जो है, बोडी का, जब वो पूरा नहीं हो पाता है, तो उसको हम hidden hunger कहते हैं, और यह hidden hunger क्यों है, 3 billion लोगों में, क्योंकि वो जैसे तरह से सस्ता खाना तो खा रहे हैं, लेकिन जिन food, vegetable, दालों में, fish, meat, इन सब में, उनको proteins मिलेंगी, vitamins मिलेंगी, और micronutrients मिलेंगी, इनको खरीद इतना वो afford नहीं करते हैं, तो पर्टिकुलर्ली क्या हो गया, आयरन हो गया, वाइटमिन हो गया, वाइटमिन एक हास्ताव पर आयोडीन हो गया, और जिंक हो गया, हमारी बॉड़ी शायद नहीं बनाती है, और हमको बाहर से चाहिए होते हैं, जब यह micronutrients हमारी बॉड़ी में नहीं रहते हैं, तो उससे हमारे शरीर में कोई भी बीमारी लगने का रिस्ट जो है, वो बढ़ जाता है, हमारा जो उम्र है, वो कम हो जाता है, और हमारा दिमाग भी अच्छे से विकसित नहीं हो पाता, हम अच्छे से चिजों को याद नहीं रख पाते हैं, अब इसके लिए क्या किया जाए, हम क्या करें कि फूड की क्वालिटी को इंप्रूफ किया जा सकें, तो ग्रॉप का ब्रीडिंग करवाना ताकि उनमें मिनरल्स, प्रोटीज और जो भी अच्छे फैट्स हैं, उनकी क्वेंटिटी को इंक्रीज किया जा सकें, उस प्रोसेस को हम कहते हैं, बायो बायो-फॉर्टिफिकेशन क्योंकि बायो-फॉर्टिफिकेशन में हम क्या करते हैं अपना जो भी क्रॉप है उसमें किसी भी पर्टिकुलार मिन्राल नूट्रीन की अमांट को बढ़ा देते हैं देखें ब्रीडिंग्रोंप्स विद हायर लेवल और वाइटमिन्स और हायर and healthy fat is the most practical means to improve public health तो ऐसी क्रॉप्स बना दीजिए ऐसा क्रॉप्स का ब्रीडिंग करा ये जिनमें हम क्या लाएंगे फिर हाई वाइटामिन का लेवल होगा मिनरल्स का लेवल हाई होगा प्रूटीन अच्छी होंगी तो ये जो हैं ये कुछ तरीके हैं जिनसे पब्लिक हेल्थ को सुधारा जा सकता है ठीक और इस तरह से ब्रीडिंग करना जिसमें हम प्रूटीन्स हेल्दियर फाट्स और मिनरल्स का कॉंटेंट क्रॉप में इंक्रीस करेंगे उसको हम बायो फॉर्टिफिकेशन कहते हैं ब्र ब्रूटिशनल क्वालिटी इस अंडर टेकन विध फॉलॉइंग विध अब्जैक्टिव आफ इंप्रोविंग देखिए जो ब्रिडिंग हम करते हैं किसके लिए ताकि इंप्रूफ हो न्यू टीशनल क्रॉटी तो उसमें क्या क्या उदेश्य हैं कि क्या क्या ये चार main objectives हैं जिसके अंडर की breeding program करवाया जाता है bio fortification करवाई जाती है protein का content और quality increase करो oil का content quality increase करो vitamin का content increase करो micronutrient and mineral का content increase करिए चलिए In 2000, maize hybrids that had twice the amount of the amino acid lysine and tryptophan compared to existing maize hybrids वर 12 2000 में ऐसी maize hybrids बनाए गए थे जिनके पास lysine और tryptophan का content जो था पहले से मौजूद जो maize hybrids थे उनके comparison में दुगना था 2000 में maize hybrids बनाए गए जिनमें कुछ amino acid का content डबल हो गया था वो कौन से amino acid थे lysine and tryptophan का content जो था maize hybrids में in 2000 डबल कर दिया गया था wheat variety atlas 66 है is having a high protein content has been used as a donor for improving cultivated wheat wheat तो wheat की ही variety है atlas चली बताइए कल्यान सोना किसका है सुनालिका किसका वराइटी है and atlas 66 किसका वराइटी है wheat variety है ठीक अब देखिए जो आपने कल्यान सोना पढ़ा था और सुनालिका पढ़ा था उनमें तो high resistance है high yield वो देती है atlas 66 में protein का content बहुत अच्छा है और आज की जो हम wheat उगाते हैं उसके उसको और अच्छा बनाने के लिए उसमें भी protein को सही करने के लिए कौन सा प्लांट से कौन से प्लांट से hybridization करवाई गी थी atlas 66 को ही as a donor use किया गया था it has been possible to develop an iron fortified rice variety containing over five times as much as iron as in commonly consumed varieties तो हम iron से ऐसा rice भी बना सकते हैं कि जिसमें बहुत सारा iron हो iron fortified rice की variety जो है वो develop कर सकते हैं जिसमें की normal जो हम rice consume करते हैं उससे पांच गुना जादा iron हो ठीक है देखिए the Indian Agricultural Research Institute New Delhi ठीक है याद रखिएगा I A R I भूलना नहीं है पूछा जाता है वहीं आपने Indian Rice Research Institute कहां पढ़ा था Philippines में तो I A R I कहां है New Delhi में Indian Agricultural Research Institute New Delhi has also released several vegetable crops that are rich in vitamins and minerals ठीक है तो I A R I ने बहुत सारी ऐसी crops को release किया है जिनमें बहुत सारे vitamins and minerals हैं तो देखिए अब धान से तुनने वाली बात यह है कि आपको याद रखना पड़ेगा वाइटमीन A Enriched Carrots, Spinic and Pumpkin ठीक है तो पालक, कद्दू और गाजर में ऐसा बनाया उन्होंने जिसमें वाइटमीन A का content जो था वो जादा था अब कैरेट में वाइटमीन A ठीक है आप मान सकते हैं कि जादा है है ना फिस्पिनिक एंड पंकिन चलिए वाइटमीन C Enriched विटर गौर्ड बत्फवा मस्टर्ड टोमाटो फिर उन्होंने ऐसा करेला बनाया बत्फवा बनाया मस्टर्ड जो सर्सों है तमाटर ऐसा बनाया ठीक है तो आई ए आर आई जो है वो अलग-अलग सबजिया बना रहा थ तो विटरमीन C को ज्यादा करने के लिए उन्होंने क्या बनाया करेला बना दिया बत्फवा और मस्टर्ड सर्सों का साथ दोनों मिला के बना दिया चिक और टमाटर जरूर लगाया ठीक है तो विटरमीन C Enriched क्या हो गया बिटर गौर्ड बत्फवा मस्टर्ड और लब लब और फ्रेंच गादन पीस बनाया